तो ऐसा हुआ था रियल में क्या? आप do you really think so कि ऐसा हुआ होगा? कोई ना कोई इसके पीछे का रीजन रहा होगा। जब कोई रीजन है इसके पीछे का तो आप क्यों रट रहे हैं इसको? Hello my dear student, I welcome you in this amazing lecture of mathematics in which we are going to discuss laws of exponent. तो laws of exponent एक ऐसा टॉपिक है जो class8 से लेकर क्लास 12 तक, चाहे आप फिर ग्रेजुएशन करिए, पोस्ट ग्रेजुएशन करिए, वहां तक काम आता है और आपके रियल लाइफ में भी काम आ सकता है। Exponent कैलकुलेशन में बहुत ज्यादा यूज होता है, चाहे आप फिजिक्स पढ़िए चाहे आप केमिस्ट्री पढ़िए, जब आप वहां पर करेंगे बच्चों न्यूमेरिकल, तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको आने वाली क्लासेस में तो हेल्प करेगा ही और क्लास 9th में आपका सिलेबस का पार्ट है। तो laws of exponent मोस्टली बच्चे तो लेते हैं रट, तो आज मैं आपको वन बाई वन सारे laws of exponent पढ़ाने वाला हूं, उनका proof कराने वाला हूं और उनके ऊपर कराने वाला हूं बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन। तो चलिए ये लेक्चर आज का जो है बहुत अच्छा होने वाला है, इसको करते हैं स्टार्ट। तो कुछ laws of exponent बच्चों लिख लेते हैं, उससे पहले कुछ basic बातें हैं। Exponent या फिर इसको हम ये भी बोलते हैं laws of indices. Indices एक प्लूरल वर्ड है जो एक सिंगुलर वर्ड से आया है, that is called index. किसी नंबर की पावर जब कुछ लगी होती, मान लीजिए 2 की पावर 3 है, तो ये जो नंबर है इसको हम बोलते हैं बेस, और ये जो पावर है इसी को आप Exponent बोलिए, इंडेक्स बोलिए, ठीक है। ये है हमारा इंडेक्स और ये हमारा बेस। तो इस चैप्टर को हम indices के नाम से भी बोल सकते हैं। ये जो हम बोल रहे हैं ना बच्चों laws of exponent, इसको हम indices भी बोल सकते हैं, laws of indices. तो ये था एक इसका दूसरा नाम। तो अभी मैं आपको कुछ लॉ बता रहा हूं, बहुत सिंपल लॉ है जो आपने पढ़ा होगा। क्या पढ़ा होगा कि जब दो सेम नंबर मल्टीप्लाई में आ जाते हैं, मैं तो ऐसे करके बोलता हूं सिंपल लैंग्वेज में, ऐसे a raise to the power m into a raise to the power n equal to a की पावर m plus n। ये सभी ने पढ़ा है और सब पढ़ाते भी हैं। अब अंडरस्टैंडिंग क्या है आपकी, यहां से आपने रटा हुआ भी है class8 का। अगर मैं आपसे यहीं पर पूछ लूं हाउ, ठीक है बच्चों कैसे आया ये पावर ऐड कैसे हो गई, नंबर दोनों सेम थे, ठीक है बात, पावर अलग अलग भी हो सकती है, सेम भी हो सकती है। तो नंबर सेम है और वो मल्टीप्लाई में होंगे तो उनके जो इंडेक्स होंगे वो ऐड हो जाएंगे आपस में। क्यों भाई? देखिए तो मैं आपको एक चीज बताऊंगा, इसका मैं proof नहीं करा रहा हूं, proof एक्चुअल में इसका है नहीं। proof होता है थ्योरम का। मैथमेटिक्स में चीजें होती हैं, एक होती है थ्योरम और एक होती है एक्सियम। एक्सियम मैथमेटिक्स में वो स्टेटमेंट्स होते हैं जो अपने आप में ही ट्रू होते हैं, ठीक है, they are evidently true itself, observation से आ जाएगा। और थ्योरम वो स्टेटमेंट है जिनको प्रूव करने की जरूरत है। For example, the sum of all the interior angles of a triangle is 180 degree, but we need to prove it. हमें इसको proof करने की जरूरत पड़ेगी because इसको proof करके ही समझा गया होगा कैसे पता चला। बट ये जो पावर है, इनका कोई proof नहीं है, ये मैं आपको कुछ ऑब्जर्वेशन दिखाता हूं, यानी कि ये एक एक्सियम है, तो वही उसका सो कॉल्ड proof कहलाएगा। देखिए सपोज कर लीजिए 2 की पावर 3 और ये 2 की पावर 2, अगर इस तरीके से मैं लिख रहा हूं तो 2 की पावर 3 का मतलब क्या हुआ भाई, 3 बार लिखना है। 2 की पावर 2 का मतलब क्या हुआ, 2 बार लिखना है, तो ये 5 बार हो गया, 5 बार रिपीट हो रहा है, तो 2 की पावर 5 हुई या नहीं हुई? हाँ सर ये तो बात सही है, ये तो हमने सोचा ही नहीं। और 5 को हम लिख सकते हैं 3 + 2, तो हम लेके चले थे 2 की पावर 3 इंटू 2 की पावर 2 और आगे हमारा 2 की पावर 3 + 2। ये वो चीज है जो हर जगह पे अप्लाई हो सकती है, मतलब कोई भी, there is no any case in which this axiom is not true. कोई ऐसा केस नहीं है दुनिया में जो ये फॉर्मूला मैंने यहां पर लगाया है, जो भी मैंने ये तरीका लगाया है, कहीं पर ये गलत हो जाए, इसलिए सबके लिए proof हो गया, तो ये एक एक्सियम बन गई। समझ गए बात को? सीधी सी बात है भाई, जितनी ये 3 बार रिपीट हुआ, ये 2 बार रिपीट हुआ, तो 5 बार रिपीट हो जाएगा, इसलिए उनकी पावर को ऐड करके, ऐड करने पे भी तो 5 बार रिपीट हो रहा है। तो ये था इसके पीछे का लॉजिक जो हमें किसी ने पढ़ा ही नहीं, किसी ने समझाया ही नहीं, और हमने भी उससे पूछा ही नहीं, because हमने लिया रट, हमारी बन गई थी आदत। दूसरा लॉ, a की पावर m divided by a की पावर n, यानी कि दो सेम नंबर है और वो डिवाइड में है, तो कहते हैं भाई न्यूमरेटर वाले से डिनोमिनेटर की पावर को माइनस कर दो, न्यूमरेटर से डिनोमिनेटर को। कभी पूछा अपने टीचर से कि सर क्यों, why sir, why we are studying this? नहीं पूछा ना आपको किसी ने class8 में बताया, बट यहां पर तो आप हमारे साथ हैं, बिना proof के हम कुछ पढ़ाते नहीं है। तो देखिए भाई जल्दी से मान लीजिए यहां पर भी कोई एग्जांपल ले लेते हैं, 3 की पावर 3 डिवाइडेड बाई 3 की पावर 2, तो 3 इंटू 3 इंटू 3 और नीचे 3 की पावर 2 यानी कि 3 इंटू 3 दो बार, दो बार से दो बार ये कैंसिल हो गया, क्या बचा सर 3 की पावर 1। क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 3 की पावर ऊपर वाली क्या थी 3 और नीचे वाली क्या थी 2, तो 3 में से 2 माइनस कर देते तो डायरेक्टली आ जाता 3 की पावर 1। वाओ, तो यहां से वाओ, this is how, इस तरीके से ये हुआ है बच्चों, समझ पा रहे हैं ना बात को? यार रटने से कोई फायदा नहीं निकलेगा। तो ये एक एक्सियम है, ये एक ऑब्जर्वेशन है। अब कोई दुनिया में ऐसा केस नहीं है जहां पे ये गलत हो जाए, हर जगह ये अप्लाई कर सकते हैं। तो इसलिए ये मर गया हमारा लॉ बन गया, ये क्या बन गया, लॉ बन गया, ठीक है। अब होया नंबर 3, तो नंबर 3 में अब नंबर अलग अलग कर देते हैं, सपोज करो एम कर देते हैं, इधर एन कर देते हैं, लेकिन पावर सेम कर देते हैं, वो कुछ भी मान लीजिए आप ए मान लीजिए। तो ऐसा बोलते हैं कि m की पावर a का आंसर निकालो और n की पावर a का आंसर निकालो और फिर दोनों की मल्टीप्लाई कराओ, यही तो मतलब हुआ। तो इसका आंसर सेम आएगा, पहले इन दोनों नंबर्स की हम मल्टीप्लाई कर लें और पावर a लगा दें, जैसे कॉमन आ जाता है। सर how, तो देखिए अभी आप दिखाएंगे हम और फिर आप बोलेंगे वाओ। देखिए भाई 2 की पावर 3 और इधर कर देते हैं 3 की पावर 3, करेक्ट है। 2 की पावर 3 होती है 8, 3 की पावर होती है 27, 3 3 9 3 27, मल्टीप्लाई कराते हैं तो 8 7 56, कैरी हो गया 5, 8 2 16 और 5, ठीक है 21। सर आंसर आ गया 216।
अब दूसरा करते हैं, क्या इस तरीके से आंसर आएगा? तो 2 इंटू 3 कर लेते हैं और उसकी पावर 3 कर देते हैं, 2 3 6, 6 का क्यूब आपको याद ही होगा 216। कोई दुनिया में ऐसा केस आपको नहीं मिल सकता, आप लेके आइए जिसमें ये हो जाए गलत। हर जगह ये होगा वेरीफाई, हर जगह ये होगा वेरीफाई। तो there is no any case for which this statement या this law would be false. तो भाई बिल्कुल सही है। तो ये एक्सियम था, एक एक्सियम हो गया। एक्सियम को कोई proof करने की जरूरत नहीं है, एक जनरल इवेंट अपने आप में ट्रू है ना। तो वो जो चीज जो खुद ही अपने आप में एविडेंटली ट्रू होती है, जिसका खुद ही जो अपने आप का सबूत है, that is called axiom. और थ्योरम ऐसी चीज है जिसको proof करने की जरूरत पड़े। कैसे? कि भाई पैरेलल लाइंस आपने पढ़ी होंगी class8 में, कोई ट्रांसवर्सल हो गई तो ये जो दो अंदर वाले एंगल बने इनको क्या बोलते हैं? को इंटीरियर एंगल। इनका सम 180 डिग्री होता है। इसको proof करने की जरूरत है, कैसे आया ये 180 डिग्री, ये थ्योरम है। जब पढ़ाएंगे लाइंस एंड एंगल तब समझाएंगे। नंबर 4, अब नंबर 4 कौन सा लॉ आ गया? नंबर 4 आप ये पढ़िए पहले तो। नंबर 4 हम पढ़ेंगे, किसी नंबर की पावर ए ले लेता हूं, 0 हो जाए तो आंसर 1 आता है। ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, इसका proof आपको मिलेगा। proof नहीं है वो भी एक ठीक है, थोड़ा सा इसी का हम सहारा लेंगे, एक छोटी सी ट्रिक है। ठीक है सर दिखाइए, इसको नोट करके रखिए भाई। कैसे पता चला किसी नंबर की पावर 0 कर दी जाए, बनाए किसी को ख्वाब आया, भाई कोई सो रहा था, उसने ख्वाब देखा सोते सोते, एक इंसान सो रहा था, उसने सोते सोते ख्वाब देखा कि भाई उसके ख्वाब में आए गॉड, मैं तो ऐसा बोलता हूं, उसके सपने में गॉड आए, उन्होंने कहा बेटा पूरी दुनिया को जाके बता दो ए की पावर 0 जब होता है तो आंसर उसका 1 होता है। उसने पूरी दुनिया में ये बात फैला दी because God ने उसको दी थी जिम्मेदारी। तो ऐसा हुआ था रियल में क्या? आप do you really think so कि ऐसा हुआ होगा? कोई ना कोई इसके पीछे का रीजन रहा होगा। जब कोई रीजन है इसके पीछे का तो आप क्यों रट रहे हैं इसको? तो रटिए मत, आपको अपने टीचर से पूछना चाहिए था कि सर, जब भी आपने पहली बार पढ़ा था कि sir how any number raise to the power 0 equal to 1, तो आइए आपको दिखाते हैं how, then आप बोलेंगे वाओ। ठीक है ना, आज की टैगलाइन हो गई आपकी ये, how then आप बोलेंगे वाओ। ए की पावर 0 इक्वल टू 1, तो ए की पावर 0 है बच्चों, तो 0 को मैं इस तरीके से लिख दूं ए की power m minus m। M मैंने इसलिए लिया है क्योंकि ये कोई भी नंबर हो सकता है, मैं 2 लेता, आप कहते सर आपने पर्टिकुलरली 2 क्यों लिया, तो इसलिए मैंने m ले लिया। दो पावर्स, ये देखिए पावर्स तभी माइनस में होती है, मैं इस वाले लॉ को तो हम proof कर ही चुके हैं। पावर माइनस में होती है जब वो नंबर डिवाइड में आते हैं, तो मैं इसको उल्टा करके लिख दे रहा हूं, ए की पावर m divided by a की पावर m, तभी तो माइनस हुई, नंबर हो गए सेम, यही तो था, नंबर हो गए सेम, डिवाइड हो गए, आंसर आ गया 1। मैं भी अपने बचपन में यही सोचता था कि ये ए की पावर 0 1 कैसे आता होगा।
मेरे टीचर ने बताया नहीं, तो काफी आगे जाके फिर इसका आंसर पता चला। तो आज मैं आपको पढ़ा रहा हूं इसको, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है ये। फिलहाल आगे की तरफ चलते हैं। चलो अब लेते हैं प्रॉपर्टी नंबर 5। तो ऐसा बोला जाता है कि a raise to the power minus m, यानी कि कोई भी नंबर है और उसका जो Exponent है, जो indices है, जो इंडेक्स है, वो अगर हो जाए नेगेटिव, तो अगर उसका कर दें रेसिप्रोकल, भाई a की पावर माइनस m का रेसिप्रोकल भाई अपॉन में चला गया, तो अपॉन रेसिप्रोकल करने पर ये जो पावर है ये हो जाती पॉजिटिव, ये हो जाती पॉजिटिव। वैसे जनरली ऐसा थोड़ी ना होता कि a equal to 1 upon a होता है, रेसिप्रोकल इक्वल नहीं होते। बट अगर हम इसको नीचे ले जाएं, यानी कि रेसिप्रोकल कर दें, इसका नीचे ले जाएं पावर, तो ये पॉजिटिव हो जाएगी। तो बट इसका भी कोई ख्वाब वाला चक्कर तो नहीं है, इसका भी कोई ड्रीम वाला चक्कर तो नहीं है कि किसी को ख्वाब आ रहा है ये भी। तो इसके पीछे का लॉजिक, ये जितनी बातें, जितने एक्सियम हमने पढ़े हैं बच्चों, क्या उसका यूज करके, क्या उसका मैजिक करके कुछ इसमें हो सकता है? भाई जो पढ़ा है उसी का तो यूज करोगे ना, जो भी सोर्स, जो भी रिसोर्स आपके पास अवेलेबल है उसी से काम बन जाए तो बेटर है। तो आइए आपको दिखाते हैं। या तो मैं इसको इसके इक्वल ले आऊं या इसको इसके इक्वल ले आऊं, बात तो एक ही है। अगर मैं इसको इसके इक्वल ले आया तो ये इधर आ जाएगा, ये डिवाइड में पहुंच जाएगा, बात सब सेम ही है, तो कोई इशू है नहीं। तो ऐसा करते हैं 1 अपॉन ए की पावर m लेके चलते हैं और लेके आएंगे ए की पावर माइनस एम, ठीक है, आसान हो जाएगा थोड़ा। अब बताओ भाई बच्चों 1 को क्या लिखा जा सकता है? प्यारे बच्चों जल्दी बताओ 1 को क्या लिख सकते हो? अभी बताया था भाई ये वाली प्रॉपर्टी देखो, किसी नंबर की पावर हो जाए 0 सर 1 लिख सकते हैं। किसी नंबर की पावर 0 हो जाए, कहोगे सर x की पावर 0 लिख लो, तो क्या कोई बुराई है, क्या कोई दुश्मनी है कि अगर मैं a की पावर 0 लिख लूं? भाई कोई दुश्मनी तो नहीं है ना इससे, कोई झगड़ा वगड़ा तो नहीं हुआ था ना इससे जो हम इस a की पावर 0 नहीं ले सकते। ऐसा इसलिए ले रहा हूं, सुन लो, क्योंकि दोनों सेम सेम हो जाएंगे तो फिर Exponent का लॉ लगाना आसान हो जाएगा। हाँ भाई बताओ अब, अगर दो सेम नंबर डिवाइड में आ जाएंगे तो क्या होगा गुरुजी? तो उसकी पावर हो जाएगी माइनस, न्यूमरेटर वाले से डिनोमिनेटर की पावर माइनस हो जाएगी। बहुत अच्छे से पता हुआ है बच्चों को। ए की पावर 0 माइनस एम, क्या आंसर आया? ए की पावर माइनस एम। देख लो भाई हो गया proof, यानी कि 1 अपॉन ए की पावर एम हमने proof कर दिया ए की पावर माइनस एम। तो इसका उल्टा कर दीजिए, 1 अपॉन ए की power minus m equal to a की पावर एम, यानी कि न्यूमरेटर से कोई नंबर डिनोमिनेटर में अगर हम ट्रांसपोज कर दें तो उसकी पावर उल्टी हो जाएगी। उल्टी का मतलब है उल्टी वाली, उल्टी नहीं वॉमिटिंग नहीं, उल्टी हो जाएगी। उल्टी का मतलब ये है पावर का जो साइन है वो अपोजिट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल 2 की पावर माइनस 1 को मैं लिख सकता हूं 1 अपॉन 2 की पावर 1, मैं 1 अपॉन 3 की पावर माइनस 2 को लिख सकता हूं 3 का स्क्वायर, ठीक है ना। रेसिप्रोकल करने पे पावर हो जाएगी पॉजिटिव, इस बात को रखिएगा याद। तो ये हो गए आपके बच्चों laws of exponent सारे।